हेलो एवरिवन वेलकम चुरारा दोस्तों आज मैं एक मेकप लोग कर रही हूँ दिवाली करवा चौत और दुर्गा पूजा फेस्टिवल पर आप इसे कर सकते हैं सिर्फ लैक में के प्रोड़क्स मैंने इस्तमाल किये हैं वन ब्रैंड मेकप टिटोरियल है बहुत ही आसान इसे आप इसे कर सकती हैं लेकिन अगर आप चाहें तो आप इसे रेड लिप्स्टिक और रेड ड्रेस के साथ भी इस मेकप लुक को कर सकती हैं सिर्फ लिप्स्टिक और ड्रेस का कलर चेंज करने की ज़रूरत है तो बेहद आसान ये मेकप इसे किसी भी स्किन टोन पर किया पार्ट है मैं यहां लैक में पीच मिल्क अल्ट्रा लाइट जेल 24 आर मॉइस्चर लोक मॉइस्चराइजर ले रही हूँ और यह बहुत जादा लाइट वेट है स्पेशली टीज होने दिया को छोड़ कर मैं मॉइस्चराइज कर रही हूँ क्योंकि बाकी फेस पर जादा ड्राइनेस रहती है फिर वहाँ से मेक अप खराब होने लगता है तो आप देख सकते हैं मैं अच्छे से मॉइस्चराइजर लगा लिया है दोस्तों इसके बाद मैं ले रही हूँ लाक में अबसलीट अंडर कवर जेल प्राइमर और यह बहुत ज़रा सा प्राइमर लिया है बेसिकली मैं इसको टी जोन एरिया पे पोर्स की क्लीन करने के लिए बंद करने के लिए ले रही हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं इवन लुक के लिए आँकों के आसपास बहुत हलका सा लगाया है उसके बाद मैं लाक में अबसल्यूट करीना कपूर खान से जो 01 आइवरी क्रीम जो फेस फाउंडेशन है ना स्टिक फाउंडेशन ये मैंने लिया है आप देख सकते हैं और मैं इसे as a concealer यूज़ कर रही हूँ दोस्तों इसका concealer के तरीके से ही मैंने इस्तमाल किया है तो यहां पर आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये finger से जो है blending हो जाती है और fingers और hands से जो perfect blending होती है वो कई बार brushes से भी नहीं आपाती और आप देख रहे हैं बहुत कम product waste भी होता है वरना तो कई बार beauty blender products की जो नमी होती है उसको soak लेते हैं और face को बहुत dry बना देते हैं तो आप यहां देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये foundation blend हो गया है दोस्तों और अब इसके बाद मैं लेने वाली हूं लैक में 9-5 CC complexion care cream 01 beige मेरा shade है ये instant skin stylist है SPF 30 PA++ के साथ और इसका मैंने जो size लिया है ना चोटा वाला लिया है 105 रुपए की आती है ये आप देख सकते हैं इस पर अच्छा discount मिला था ये सारे product मैंने लैक में के नाइका से purchase किये थे कुछ को मैंने market से भी लिया हुआ है तो आपको जहां भी मिल जाए आप वहां से ले सकते हो और ये लैक में CC जो है ये बहुत अच्छे से skin को मोईस्टराइज करती है ब्राइट करती है टोन करती है और कंसील करती है फ्रेशनेस देती है मोईस्टराइज करती है प्रोटेक्ट करती है क्यूंकि इसमें SPA 30 PA++ है दोस्तों इवन स्किन टोन इसने मुझे दे दिया है और मैंने इसको अच्छे से फेस और नेक दोनों जग लगाया है क्यूंकि लुक बिल्कुल इवन आना चाहिए और आप इस मेकप को कारवा चौथ के दिन ड्रेड लिप्स्टिक पे करोगे ना मेकप तो बहुत अच्छा लगेगा लिप्स्टिक आप अपने अकॉर्डिंग इस मेकप लुक पे लगाईएगा बहुत ही जबरदस्त लगेगी अब मैं लैक में 925 का ये कॉम्पैक्ट ले रही हूँ जो की शेड है मेरा आइवरी क्रीम 01 ये 575 का आता है प्राइमर मैट पाउडर फांडेशन लेकिन ये ना बहुत अच्छी कवरेज देता है और फेस को इंस्टेंटली मैट फिनिश दे देता है बट इन सभी प्रोड़क्स पे ना 30 तू 50 परसे हो दोस्तों बाकी आइशेड़ो मैं ओनलाइन लेने को नहीं बोलूंगी मेरे साथ बैड एक्स्पीरियंस रहा है और कॉम्पैक्ट को बहुत ही अच्छे से मैं प्रेस करके लगा रही हूं जिससे की ना फेस पर यह अच्छे से सेट हो जाए आप कभी भी फांडेशन या पाउडर फांडेशन को या फिर आप कॉम्पैक्ट जो लगा रही है उसको रगड करके ना लगाए उससे वो फांडेशन का जो हमने बेस तयार किया होता है वो हट जाता है हमेशा प्रेस करके डब करके लगाए तो फिर आपको बहुत अच्छा लुक मिलेगा फेस पर अब मैं आपको बता दूँ बहुत अच्छे से मैंने इसके पफ से वापस से सेट कर लिया है पाउडर फांडेशन को और अब मैं ले रही हूँ आप्सलीट की 3D ब्राव डिफाइनर है और इसका शेर है ग्रेफाइट और ये ना 800 रुपीज की है एक्सपेंसिव है और जै खैर इसकी स्टे तो बहुत अच्छी थी और ये मेकप मैंने अर्ली मॉनिंग किया था मुझे कुछ वीडियो शूट करने थे और मैंने ये मेकप रात के बारा बजे निकाला था बहुत लॉंग लास्टिंग ये मेकप है तो आप जरूर से इस मेकप लोग को ट्राइ कर सकत हो और अब मैं इसके स्मजर से स्मज कर रही हूं तो लुक तो बहुत अच्छा आया है और लैक में के मेकप जो है ये अफॉर्डिबल तो होते ही है लॉंग लास्टिंग बहुत होते हैं तो बारा से पंदरा गंटे टिक जाता है लैक में आपसल्यूट का इंफिनिटी पिग्मेंटेशन चेक करके देखूं और अगर मैं आउटलेट से भी लूँगी तो बहुत सोच समझ के लूँगी अब तो ये तरीके से मैं इस किट से ट्रायल ही कर रही हूं आईशेडो का तो ठीक है पिग्मेंटेशन इस आईशेडो का और इसे मैं फिंगर से ही ब्लें टच दे सकते हो आई लेड पर इस तरीके से आप देख लीजे और अब मैंने ये लाक में नाइन तो फाइव की जो क्रीजलेस लिप्स्टिक है मेरे पास पीच पाथ मैंने ये शेड सीपी 12 लिया है कॉन्टॉरिंग के लिए और लिप्स्टिक से आप कॉन्टॉरिंग कर सक डिया है और फेस के जो फीचर्ब अउन पर कितनी बड़िया से जो काटिंग है वो कितने अच्छे से हो रही है तो यहां पर आप देख सकते हैं फीचर्ब शार्फ दिखना बहुत ज़रूरिंग का अच्छा लगता है तो यहां पर आपको हमुचा आप आपको समझा गई contouring कितने अच्छे से face को बदल देती है अब मैं लैक में 9 to 5 का ये pure rouge blusher use कर रही हूँ nude flush और ये blusher 500 रुपए का आता है लेकिन ये मुझे 300 रुपए का मिला है अब मैं 9 to 5 natural का ये powder ले रही हूँ highlighting के लिए और ये na finishing powder है infused with aloe vera and green tea extract और ये बहुत ही chunky particles के साथ आता है तो आप देखी सकते हो मैं इसको highlighter के तरीके से use कर रही हूँ अगर मैं इसे powder के तरीके से use करूँगी तो मेरा face ही tube light नजर आने लगेगा और क्या कर सकते हैं अब जो है आप देख सकते हो कि मैंने इसको cupid bow पर भी अच्छे से highlight कर लिया है और अब मैं दोस्तो next product apply करने वाली हूँ mascara ये like में iconic curling mascara है black और बहुत ही अच्छे से ये lashes को curl कर देता है और इससे lashes तूटती भी नहीं है stay भी अच्छा है और बहुत ही आसानी से ये apply हो जाता है लेकिन 4-5 coat apply ना करें वरना lashes बहुत heavy हो जाती है फिर आपको नीद आने लगेगी तो जितना light आप mascara का look रखेंगी आई उतनी ही अच्छी लगेंगी आप चाहें तो mascara ही रखें वरना आप चाहें तो इस तरीके से eyeliner लगा सकती है जैसे मैं लगा रही हूँ लैक में iconic pen liner है ये fine tip वाला और ये deep black है water resistant है smudge नहीं होता 14 hour stay करता है dermatologically tested है and no doubt ये बहुत बहुत अच्छा है 475 rupees MRP है लेकिन कम में मिल जाता है पर ये ना मैं आपको बताओं बहुत जल्दी dryness इसमें आने लगती है बहुत जल्दी तो इसको आप अच्छे से लगा लीजी और मुझे ऐसा लगता है कि ये जादा दिन चलेगा नहीं क्योंकि बहुत जादा dryness इसमें आ जाती है तो मै मैं lower lashes को भी अच्छे से curl कर रही हूँ और इन पर mascara apply कर रही हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बहुत जरूरी है और अब मैंने lips को साफ कर लिया है अब मैं apply कर रही हूँ lipstick lack में absolute limited edition matte से ये omg pink lip color है और इसको मैंने लगा के finger से remove कर दिया है क्योंकि बहुत ही natural tinted color आता है फिर lips पर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये apply कर लिया दोस्तो और वापस tissue paper से excess को remove कर दिया perfectly ये shade हो गया और अब मैंने कुरती pink पहन ली है लाक में का ये jewel सिंदूर मैं use कर रही हूँ red color और बिलकुल perfectly अब मैं जुमकियां पहन लेती हूँ बहुत ही simple सी और य delicate earring मैंने पहने हैं लेकिन अगर आप चाहें तो इस तरीके के heavy earring के साथ भी ये make-up कर सकती है और बहुत ही आसान ये lack make-up कोई भी कभी भी किसी भी festival पर कर सकता है वीडियो पसंद आयो तो मुझे follow करिएगा instagram और facebook पर thank you so much दोस्तों कैसा लगा बताईएगा जरूर और भी वीडियो शेयर करूंगी मैं बाई बाई